याजमान जी, याजमान जी, अधिक वर्षा होने के कारण सितापूर की पूरी बस्टी डूब गई है, उस गाउं के लोगों को वो रामचंदर बचा कर सबको यहां से ले जा रहा है। मैं जानता हूँ, इसलिए मैं भी सारी तयारियां करके उनकी प्रतेक्षा कर रहा हूँ उत्रो, उत्रो, अन्मान, तुम बच्चे को समाल कर लिया, जल्दी, है मैली, हे, सब लोग उत्रो रहे, चलो, जलो, जलो रुक जाओ, गाय भैसों की तरह कहां घुसे आ रहे हो तुम लोग, यह मंदिर हमारे दादा जी ने बनवाया था, तुम जैसे गिरे वे लोगों को अंदर छोड़कर इस मंदिर को, मैं आप पवित्र नहीं होने दूँगा। भक्तों के अंदर आने से मंदिर पवित्र होता ऐसा कहना, भगवान को कलंकित करने वादी बात है। मैं अपना सरकटवा भी सकता हूँ, और दूसरा का सरकार भी सकता हूँ। अगर तुझे अपनी चांद प्यारी है, तो हट जा मेरे रास्ते से। हम कोई बालों में गजरा लगाकर और हातों में चूड़िया पहनकर नहीं खड़े हैं। होई, खत कर दो सबको। हेई, हमारे रास्ते में मता इसी में तेरी भालाई है। नहीं तो, तेरा सर धड़ से अलग करके तेरी लाश से गुजरना होगा। अरे देख क्या रहे हो, सब दो चाले दो, सब दो गंदर आजाओ। मेरा हाट। समल के बेटा, समल के। सुनो, इस लड़के का माबाप कौन है। मालिक मेरे माबाप कोई भी नहीं है। ठीक है, ठीक है। आओ, मैं हो ना, आओ चल चल अराम से। यह क्या यजमान जी, बगवान के प्रसाद में आप विश मिला रहे है। जौला मुखी की आग ठंडी पड़ सकती है, अचार्या जी, परंतु मेरे दिल की आग अब भिद्धहक रही है। किन्तु, ऐसा करने से आग को क्या मिलेगा। उसने मेरा अपमान किया है। जौला मुखी की आगा। चलो रहे। खोलिए, खोलिए, खोई को दर्वाजा खोलिए, खोलिए। मालिक। आराम से परोसो, सुनिये राम थंदर गी, नमस्ते नमस्ते, नमस्ते। सुनिये मालिक, इस प्रसाद में विर्ष है, मत खाये। यहारमन, उस घर में आग लगी है, जल्दी बजाओ, जल्दी। अरे सुरो, आग लगी है, जल्दी दे पालिंगे कराओ, जल्दी। अरे जयजमान जी, अब क्या होगा जयजमान जी। अरे तुम छुप रहा होगे की नहीं। जल्दी दे लेकर आँ, कुर्सी रखो। हाँ, बेटा, लाँ। पाने लो बेटा। जब तुम अंदर थे, तो बाहर से कुण्डी किसने लगाई थी। वो नीलखंट और पुजारी ने आपको जो प्रसादिया उसमें विश्च मिलाया है। ये बात मैं कहीं आपको बता ना दू सोचकर उन्होंने मुझे घर में बंद कर दिया था। इन्हें लेकर जाईए इस्पेक्टर, बात मैं थाने में आकर रिपोर्ट लिखवाता हूं। सहब जी, इन्हें बड़ी से बड़ी सजा दीजिए। देवता समान है हमारे मालेक और बच्चों को मानने की कोशिश यह इनोंने। मुझे किसने मारने की कोशिश नहीं की, मैंने खुद अंदर से आग लगाई थी। तुमने खुद लगाई? लेकिन क्यों? आप दोनों को विश पिने से कैसे रोकूं समझ में नहीं आ रहा था। इसलिए अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो आपने तो काथा ना मालिक अगर कुछ करने से दस लोगों का भला होता है तो अपने जान गवाने में कोई बुराई नहीं है आप तो इस गाव के देवता है। इसलिए मैंने सोचा आपके लिए अगर इस अनात की जान भी जाती है तो अपना सहभागे समझूगा ऐसी बात नहीं करते बेटा तुम अनात हो ऐसा क्यों सोचते हो हम है ना बेटा एजी हम इसे अपने घर लेकर जाए क्या ठेक तुम्हारा नाम क्या है बेटा क्रिश्ना जानके अपने मा चामुंडेश्वरी के मननत पुरी करने का समय आज आया है यह मुकुट कैसा लगा अधी सुंदर है जी हां और यह किस ने बनाया पता है हमारे क्रिश्ना ने हमारी देवी मा भी देखकर खुश हो जाएगी पिता जी कितना सुंदर मुकुट है ना ना दामाजी का है बेटी एरे मैं तयार हूं सब्सक्राइब बांदू लूंगी बादने से क्या होता है दि पुलिस की सिक्रियूटी के बिना इतना कीम्ती मुकुटी स्तर ले जाना ठीक होगा क्या दामाजी हमारे राधे को आपने क्या समझ रखा है वो किसी सेना से कम नहीं है उसके होते हुए किसी पुलिस बंदोबस्त की जरूरत नहीं है आप हमारा अपमान कर रहे हैं आप चोटी बोटी बातों को खीच कर बढ़ा क्यों कर रहे हैं अब क्या है यह लिए इसे आप ही समाले मुझे कोई अतराज नहीं ठीक है क्रिश्णा कर आए भाई वो चौकिंग और जंपिंग करने के बाद सीधा मंदिर पहुंच आएगा बोला था मतलब लेट ही आएग तर बहुत बड़ा थीर मारेगा क्या तिर नहीं शेर मारेगा वो कि कर दो कि अधिया है यह यह क्या कर रहे हो अब लोग और अमसे चाहते हैं आप लोग अब बात अब आपके अब अब आपके अब इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि पूरी सिक्रीटी का बंदोबस्त कीजिए आपने मेरी बात नहीं मानी अब देखा क्या हूआ अब क्या करें सम्थी जी अब क्रिश्णा करें कर दो तीन सो साल से हमारे देश्वासियों का खूंचूस कर हमारी संस्क्रीति का विनाश करके हमारे सुक्चैन में आग लगाकर अंधा दर्बार चलाकर हम पर अत्याचार करते रहें ये कमीने फिरंगी लोग इन कमीनों के फैके वे टुखडे उठाकर अपनी मा और भारत माता से गदारी करने वाले तुझ जैसे मादरजात जब जब पैदा होते रहेंगे तुम लोगों का सीना चीर कर लहू बहा कर इस देश्टी रक्षा करने के लिए मुझ जैसा कृष्णा तब इस धरती पर जनम लेता रहेगा देख मेरी मा चामुंडेश्वरी की मूर्ति को अलंकरित करने वाला एक पवित्र मुकुठ है ये शराफस से कह रहा हूं उसे मेरे हवाले करकर अपनी जान बचा ले तू नहीं तो फ़र माता मेरे शरीन में प्रवेश्ट रहेगी और मैं तेरा नाम और निशान मिटा कर रख दूंगा मेरा नाम और निशान मिटा कर रख देने के लिए मैं कोई तेरी तरह स्मॉल ब्लैक पॉय नहीं हूँ पत्थर पत्थर खिला कर पालता हूं मेरे पठों को निचोड कर रख देंगे तुझे चकना चूर करके रख देंग अगर मैं इसे यहां बेचूँँगा तो यह मुकुट कुछी कोडियों के दामे बिकेगा बस लेकिन मेरे फिरंगी दोस्त करोडों करोडों रुपे देगर जाएंगे यह बिले लिए अच्छा ओफर है जुपचाप दफा होने के लिए तुम जिसे उठा कर लाए हो वो हमारे घर की कोई चीज नहीं है वो हमारी मा है इस देश की शान है इस देश की जागीर है इस देश की इज़त है इस देश का वजूद है इस देश का स्वाबी मान है, इस देश की ताकत है, इस देश की हर एक मा अपने बच्चे को एक पाट पढ़ा कर रखती है, प्यार के आगे अपना सर जुकाना और अन्याय के खिलाफ सर उठाना, ये प्यार की भाषा तो नहीं समझेगा बेटा, आजा, तेरे इन फिरंगियो माता के सच्चे भग के चिगर में दम है, इसका आज फैसला करके रहूंगा, इसका पीकर दो लुच को जाने हमें तुम को झाले हैं। टारे जाइडिए हो चाहिआ हो जञ करेंगे हो लुट जाइडिए लेए। फिर प्रूंच टाज्री प्रुच्छ ग्रुच्छ झाल जिदाने झाल को पिरु़ए प्रीजर टो कि पाल खोना फिर। वा टाय। प्रुच्छ धोना खिर टुच। तीना Sam 10 प्हें कि फिर्देν फिर्दें स्थ बढ़र ् बढ़र आप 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 ये जमान जी आये देवी मा को इनका चहावार पन किजिये क्रिश्ना चोरी हुए मुकट को बड़ी मेहनत से वापस लेकर आए तुमभी इसे देवी मा को आरपन करो मैं लो बेटा लो बेटा लो हुआ हुआ है कृष्णा कृष्णा उठना इतनी आसानी से नहीं उठेगा अभी मजा चाखाती हो रुप जाओ हुआ है इक कोर अठेगा चुर जोर भा इकलो जल्दी पराइब आरे अशी तरह से पकर के जो रखा है कहां है वो चोर धार्म राज के होते वह यहां दो भाया जल्दी से रसी लेकर आए रसी की बात क्या करा उससे छोड़ा ऐया मेरी बात सुन उससे चिद्धी तरसे चोड़ दे पहले रसी लेकर आईया तब तक मैं इस चोर को नहीं चोड़ूंगा यह ब्धाई बेटा कस्तोर की पार्पन की लड़की को एक नौकर चूटा इसका मतलब क्या है इसे दबोचने का मतलब क्या है चोर चोर कहकड़ enforce कि किसे कह रहे आद रात को में घुसकर भूत की तरा बदन आपको ज्यादा इस घर में होश्यारी जाड़ने लगे कहीं दाना पानी ना उड़ जाए सब्सक्राइब करें यह एक है बेश्रम कहीं की कर्ष्टूरी यह क्या बेटा पढ़ने के लिए तुम्हें देहली बेजा तो तुम अचानक बिना बताए वापस चलिया आई आपकी भी बहुद यादा रही थी नानी मा की भी बहुत यादा आई थी और दादाजी की तो इतनी यादा रही थी कि मैं बताई नहीं सकती बेकार की बाते मत करो तुम अबी बच्ची नहीं हो पढ़ली कर काविल बनोगी इसलिए हुष्टल बेजा और यह यहाँ वापस आ गी दामाजी जब हम यहां है तो इतनी दूर भेज कर पढ़ाने के क्या ज़रूरत है इसके पढ़ने का प्रबंद यहीं कीजिए नहीं ससुर जी एक्यू दादा जी देखा तुना पकिया मेरी पोती मुझसे कितना प्यार करती है वह मेरे लिए अपना कॉलेज ही छोड़ कर आगा पकली अब बेवकूफ बुढ़े वह हमारे क्रिश्णा के प्यार की वज़े से यहां आई है और यह सब जाने भी नहीं अपनी हिलाल कर रहे है तु यह चैक्स बाइज अपने इस पूरे देश में एक ही ताज महल है एक ही कुतुम मिनार है एक ही अमिताब बच्चन है और एक ही जमीदार बोले तो वो सिर्फ मैं हूँ जान से मारतूंगा हवाने दे अरे चाचा जी कुछ भी मत कहिए उससे चेक्स नहीं चेक कहते हैं अपाजी मंटी वाले ने पेमेंट कर दिया है दस हजार मैंने लिये हैं यह सब मुझे मत बताय करो कितनी बार बोला है न तुम्हें आपको बताये बिना मैंने कभी कोई काम किया है क्या घर का नौका जब 10,000 मांग सकता है तो मुझे जैसे जमिर्दार को कितना मांगना चाहिए अच्छा पजी मैं चलता मुझे काम है ध्यांदेना बाई साब हमारे जेव खर्च के लिए कुछ एक लाख रुपे दीजिए एक लाख रुपे वो किस लिए हमारे करनी पड़ती है इसे चमेली का तेल ही लगाते हम आपके मुझो के लिए क्रिश्णा ने दो बोतल मिट्टी का तेल बंगाया है वह आप मुझो के लगाई है कहीं और भी लगाई है मुझे क्या मेरा खाना खराब करने प्तुला हुआ है ठीक है पिर एक जार रुपे दीज जुप हो जा क्यो सर खा रहा है तू सो रुपे में बात पक्की होगे यह लीजे यह क्या जमीदार साब एक लाख रुपे से सो रुपे पर आगे इस जमीदार के लिए सो रुपे भी लाखों के बराबर है एक लुक साले अरे यह क्या उसने मुझे आख मारी मेरे जैसा ना कोई है ही रो अर लड़की कही मुझे बन अपना जोरू क्यों प्यारी कुछ एसाब लगा रही हो क्या क्या हुआ कुछ में मदद करूं क्या क्या हुआ बीस गिरने तग अगर हम नहीं आते तो कुवें में कूद कर तो मात मात्या करती हुआ कि एक रिष्णा इंदु कुवे में कुद कर जान दे रही है इदर अगर बीस गिनने तक मैं नहीं आता तो तो कुवे में कुद कर रात मत्या कर लेती ना मैं सही वक्तर पहुंच किया ना है ना पुजारी तुझे कौन सा रोग लगा जो यहां कर गिरा है रेम का लोग ये घंजे दो और तें रखकर भी तेरी खुझलिया भी तक नहीं गई है तो तेरी जात का थूकना तो तेरे मुझ पर चाहिए था अरे बाई किस्ना जल्दी से मुझे यहां से निकालता हुए पाणी ऐसे कैसे ऊपर आइगा तुम्हीने टो मुझे कहाशनी सुनाöst ह OG09 कम होता है इसलिए एक कवा उसमें पथा कर शुझत की केन पवपर तक ले आता है इसा तुम्हीने चुझ है का शुझत कर देखो क्रिष्ण तोहरा आपकर क्या है सीधी तब बतादो वहु लड़क कि हम लोगों से खिलवाल कर रहे थी और तुम खड़े होकर तमाशा देख रहे थे हैं अगर उसकी इतनी चिंता है तो अपने स्थर पर लेकर घूम लोगों को परिशान करने के लिए खुला के उचोड़ा आया है इनसे बात करने का कोई मतलब नहीं पुली स्टेशन में जाक सब्सक्राइब आंगर और आपने दयाम आया है तो वह उस बिचारी लड़की पर दिखाएए सर सर उससे अपनी बहन की तरह समझे सर उसे अपनी ज्रम कर दीजिये औरे एक मर्द होकर इस तरह गलते हुई शरम नहीं आती चलो चलते इस बार छोड़ देते हैं चलो क्या प पगार तो अची तरह लेते हैं तो फिर इंदू को अकेले छोड़कर कहा चले गए थे वह क्या है कि इंदू जी की दवाया लाने के लिए यह बहार डॉक्टर के पास गई थी और मेरी बेटी सब्जी लाने के लिए और मुझे भी आने में तोई देर हो गए अब यह सब इत्ति कि आपके हवाले की है अपाजी मारिए मारिए चइंप अयए अपजी वहत सही माहरा है देखेंस यह बास नहीं आने वाला है क्या मात है क्या सोट्षा मर अपजी वहत्त फॉस्सट्ट था बहुत अच्छा लगा हाथ या पैर एब पैर कि मेरा मतला बॉल को हाथ से ध। धकेल या पैर से आप कहना क्या चाहते हैं आपको लग रहा हूं मैं जूड बोल रहा हूं क्या वहलाय का जमाना ही नियरा मैं आपकी तारीफ कर रहा हूँ और आप है कि मुझे ही दोश दे रहे आप अकेले ही खेलिए ए क्रिश्णा अरे भाई इसमें नाराज होने की क्या बात है मैं ऐसा ही हूँ अब आप अकेले खेलिए ठीक है जाओ मैं केला ही खेल दूँगा हुआ हुआ है चल निकल यहां से अरे क्यों भाई अबे साले अपनी शकल देखिए गोल खेलने चला है वाइट है वाइट सड़ी हुई टोपी फटा हुआ स्वेटर सतर साल का बुड़्डा सफेद मूचे है चल बाग यहां से बड़े बुज़र से कैसे बात करते इतना भी स जानता अभी तू कोई भी हो मेरा कुछ निकल यहां से निकल अरे कृष्ण चल बेटा चलते देर हो रही है बुरी लोगों से दूर रहना चाहिए इसा बुज़र्गों का कहना है चाहिए बुड़ा हुआ है आपको बोड़ी गाड़ है बाई आपको देखके लिड़ लग यह यहीं कहां चल दिया भाई आउना कुछ दिर खेलते हैं जाओ अगेला ही खेलता हूं कुछ भी महसूस नहीं हो रहा पकिया अब तो तेरी चात का मर्दों की तरह जोड़ार दबा बाजा बजाने की तरह हाथ के चला रहा है दबा हाँ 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 लेकिन बस एक बार और निकालोगी क्या हाँ और एक बार मुबने को तेरे कपड़े में डाल दे आपकी बार मैं शायद नहीं लगाऊंगा खुजली का पत्ता पुरे बदन में मल दूँगा अफित तरी अकल ठिखाने आएगी जल रहा सा छोड़ कपड़े पेंट कर सेंट वगेरा मार कर सामने आकर खड़ी हो गई इस घर में मर्द लोगी लुंगी को उपर उठा कर बानने के लिए शर्माते हैं और यह मिडीगी पैंट कर रंग प्रदरिशन कर रही है तुम जैसी लड़कियों से नाता जुड़ गया तो लड़के लो कि अब जाए तो अब जाए तो अब जाए तो अब जाए तो यह तो ने जिन का आपमान किया वो कहां बसते है पता है यहां है अमारे भगवान है वो उनके सामने खड़े रहनी की हैस्यत भी नहीं है तेरी और ऐसे इंसान पर तुने हाथ उठाया तेरी की हुई इस बड़ी गल्ती के लिए यह जोटी सजा है इस बड़ी नहां लिया बहुत फास्ट है आप अच्छी तरह से सर पोचिए नहीं तो सर्दी हो जाएगी जयो हाथ या पैर आध पैर मैं समझाँ उसके पास गये थे ना उसका हाथ तोडा या पैर तोड़ा अरे अाप जी मैं कहां गया शर्फ मैं यही तो खड़ा हूं कि अपपा जी अब वो किसी पर हाथ उठानी पाएगा मैंने उसका वो हाल किया है अब छोड़िये भी वह आपके रास्ते में कभी नहीं आएगा सारे रिपोर्ट नॉर्मल बता रहे हैं फिर भी पेशेंट की आलत के उनी सुधर यह पता नहीं उसे किस तरह की चोट लगी है कुछ समझ में नहीं आ रहा है बाईला काप केडला से आये हैं एक बार चेक कर लिजे डॉक्टर रिपोर्ट्स एक सेरे रिपोर्ट क्यों आपको नर्सिंगा, क्रिष्णा मतलब ऐसे केस आप पहले भी हंडल कर चुके हैं बहुत से हंडल किया है उसके मार से अब तक 25 लोग मर चुके हैं और अब भी एक आदमी जिन्दगी और मौत के बीच जूज रहा है वो सब कौन थे डॉक्टर? भाई साब के लोग अब बचने की उम्मिद बहुत कम है यह मैंने पहले ही कहा था वेर सिंग थोड़े तंदुरूस्त इंसान थे इसलिए इतने दिनों तक घेल गए उस क्रिष्णा के मार से अबता कोई नहीं बच पाया आइम सॉरी अब बोड़ी लेका जा सकते हैं आप वेर सिंग के मार के अबाई अब आपको बाहर ही आना पड़ेगा भाई मैंने सारा अंतिजाम करके रखा है बस आप हां कहिए मैं आपको यहां से आज़ाद कर दूंगा आप समाज नहीं रहें भाई भाई सापका नाम चुनते ही जो लोग थर थर काप थे थे वो आज हमें कुट्टे से बत्तर नजर से देख रहें भाई भाई आपको भाराना ही पड़ेगा बस हां आपको भाराना ही होगा क्यों क्यों नहीं आना है अब लड़ने का दिल नहीं करता यह जेल में आने से आपकी मर्दान की चली गई यही सब सवाल लोग कर रहे हैं मुझे वो क्रिष्णा सामने खड़ा चाहिए पहले उसे ढूंडो उसके बाद में बाहर आऊंगा हां यह बेडियां यह सलाखें बगएरा मेरी मर्जी के बगएर मुझे नहीं रोक सकती जाकर उसे ढूंडो बाद में मैं आऊंगा यह सब को बता दू जाओ बारिश को भी अभी आना था एक कि अपंडो में हुग है अपने कमरे में ही है न वहीं से वक्त भार चली गए तो हमारा काम भी मैंनस चला चले गा चलो चलो अंधर चलते हैं चाहिसे वाषिस उसे पसंद सब्राद के इ Le kick और पर यी अधिये लि & ए उशा, राणी, मुली, मिटो, चलने आओ, बारिश में भीखने, चलने आओ इतनी बड़ी हो गई है, बारिश में खेल रही है, शरम नहीं आती तुझे बारिश में खेलने से क्या होता है? हाँ, तुझे तो कुछ नहीं होगा, तेरे आगे पीछे कोई नहीं है, अनात है तुझे, तेरी मौत पर कोई नहीं रोएगा, लेकिन हमारे बच्चे अनात नहीं है, वो बिमार हो गए, तो तुझे उने संभालेगी क्या, ए घर चल, अगर दुबारा तुझे यहां खेलने आई ना, तो तेरी टांगे तोड़ दूँगी, चलुझे, क्या हुआ बेटा, ऐसे बारिश में भीग क्यू रही है, क्योंकि मेरे माबाबा नहीं है, अरे पगली, अगर माबाबा होते तो, ऐसे बारिश में भीगने के लिए, भागने के लिए, ऐसे खेलने के लिए घर के बाहर छोड़ते क्या, जोट, जोट बोलते हो तुम, मुझे माबाबा चाहिए, मुझे माबाबा चाहिए, मुझे मा मैं भी आ रहा हूं रुको अरे वाँ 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 क्यों मेम साम साड़ी गहने पहन कर आज बड़ा चमक रही है क्या बात है नानी के अलमारी से मुझे ये सब कुछ मिला सोचा पहन कर देखूं कैसा दिखता है सुन्द्री कैसी लग रही हूं मैं आपको किसी की नजर ना लग जाए अपाजी वैसे ही ब आपकी मुझे कभी जुकनी नहीं चाहिए ऐसे मस्त कड़क रहनी चाहिए तुम तो बहुत ही सुन्दर लग रही हो मां ए सुन्दरी कहां है तेरी मेम साब लेकर हो उसे सिर्फ सजना सवर नाहीं आता है बड़े लोग इंतजार कर रहे हैं आनाजी मैं कैसी लग रही हु नानाजी वस्त्र आभूशन वगरे पहने के लिए तुम्हें किसने कहा था ये क्या मां मैंने पहले ही कहा था इन चीजों को घर में मत रखो आज आखरी बार कह रहा हूं यह सब बाहर फैक दो या फिर चला दो कस्तुरी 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 मैंने ऐसी क्या गलती की नाना जी ने इस तरह क्यों चिल लाया मुझ पर अब वो कहा है मेरी नजरों से बहुत दूर है और आसूों के बहुत ही करीब है तेरी महसी तेरी नाना जी की जिन्दगी थी हमेशा उनके साथ रहकर उनके साथ खेलते खेलते वो दुनिया मी भुला देते थी एक अच्छा सा रिष्टा देखकर उन्होंने उसकी शाधी आसू के बहुत ही करीब है तेरी महसी तेरी नाना जी की जिंदगी थी हमेशा उनके साथ रहकर उनके साथ खेलते खेलते वो दुनिया भुला देते थे एक अच्छा सा रिष्टा देखकर उन्होंने उसकी शाधी भी तै की थी लेकिन उसे इस शाधी पसंद नहीं थी वो जि चले गए सबसूर जी पिता जी मुझे शमा कर दीजिए पिता जी सुनिये जी आए घर चलते हैं इसके घर पर कि अखिर हुआ क्या है यह बाद जाने बगएर मुझ पर हाथ उठाते हैं दिमाग खराब हो गया है इनका मुझ पर हाथ उठाते हैं यह जी ऐसी बात नहीं है चुन अब यह तो तुम मेरी पत्ने बन कर रहोगी यह इस आदमी के बेटी बन कर तुम फैसला कर लो करें नियुल इस पिताजी इस हाँ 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 अ कर तो सुनो कि अधी एजी वह हमें छोड़कर जा रही है उस दिन से तेरी मौसी हमेशे के लिए हमसे दूर हो गई तेरी नानाजी का अपनी बेटी की प्रति सारा प्यार पूरी तरह नफरत में बदर गया अपनी बेटी को भी न देखे अपनी मपता को अपने दिल में दबा कर इस तरह रोज आज सुबाहा कर दिन बिता रही हो बेटी नानी अब वो कहाँ पर है उस दिन वो हमें छोड़कर केरला चले गए पिछले साल किसी भी तरह उन्हें अपने साथ लेकर ही आऊंगा कहकर क्रिश्णा बाह गया था उन्हें लेकर आ रहा हूं कहकर फोन भी किया था लेकिन पता नहीं क्यों खाली हाथ अकेला ही वो बापस आ गया तू भी ना मा बच्चों की तरह रोती है वो बहुत बड़े डॉक्टर है हमारी तरह खाली बेटे है क्या बहुत जरूरी काम से अमेरिका गए है आज कल में आई ही जाएंगे देखती रहो एक दिन आचानाक बिना बताये जट से सामने आ जाएंगे और यह खर खुश्या से जूम उठेगा वो आएंगे न क्रिश्णा पक्का आएंगे मां सच में आएंगे ना सच में आएंगे मां मेरी कसम खाकर कहो अरे-अरे मां वो खाओ ना खाओ किश्णा नानी आप फिक्र मत करो क्रिश्णा कह रहा है ना मतलब वो 100% यहां पर आएंगे और भी चलते हैं आओ ना यहां नहीं आएंगे तो और कहां जाएंगे आएंगे बीजी है ना उन्हें भी तो अपने लोगों मैं सिर्फ 2 है एक तो सच कहना और दुसरा कोई अगर सच कहता है तो उसे सुनकर बरदाश करना मुझ में तो सच बोलने की ताकत है लेकिन उसे सुनकर बरदाश करने ताकत उनमें नहीं है इस तरह तुम कितने दिन तक दूब जेलोगे यह सब और वाला ही जाने आप तुछे क्या हुआ मेरी माँ एए एए शिपकली वह मैंने आपाजी को जूस बना कर देने के लाया है हाँ जानते हुँ नानी जी की खातिर इसे लेकर जा रहे हुँ जूस बनाने के लिए एक जवान लड़की का दिमाग जगा पर नहीं रहता तो सुना था लेकिन इसको तो कमर भी जगा पर नहीं रहती यार सजनरे जूट मत बोलो खुदा के पास जाना है ना हाती है ना घोड़ा है वहाँ पैदल लेक तेरी पापरे इचन से जुल्म पे जून ढाती जा रहे हैं यह आखिर बात क्या है तुम तो जानते ही हो जब жизни बना निकाला ना पता है तुम्हें शेड़े बिना रहा ही नहीं जा रहा मुंगडा मुंगडा कहकर तुम मुझे गलत समझ रही हो तुम छेड़ खानी कर रही हो एक बारूत से यह सेहत के लिए अच्छा नहीं है आज के बाद मेरी कमर से कभी टक्रानी की जुरत मत करना सुप सुप हम सीधे इंसान नहीं है लगता है कमर सरग यार जवानिका नशा जब चड़े मनिये मचलता रहे अब कैसा लग रहा है जाने तो अपनी घर की लड़की है सोचकर छोड़ दिया तो फिर से मुझे धक्का मारने आ गई हाँ अलो तुससे कह रहा हूं मैं ध्यान से सुन हम से पीछे से चाल चल कर हमारा कोई बाल बाका भी नहीं कर सकता जो भी करना है सामने से कर फेस टू फेस हाँ मार मार हाथ पेर मार सबल कर कहीं अंदर मुंगडाना चला जाए बच्चों की तरह नाटक करती उपर खाना खाली है क्या अपाजी क्या है तुम लोगों का जगड़ा देखें ना अपाजी कल से कोई काम करने जाता हूं तो बीच में आती है इस तारह धक्का मारती है अपाजी क्यों बेटा इसकी वज़े से मैं ठीक से कोई काम नहीं कर पा रहा था तो सोचा कि इसे एक छोटा सा ट्रीटमेंट देदू मेरा भी दिल करता है कि मैं आपका काम करूं बोलिए गलत है क्या मुझे रोकने वाला ये कौन होता है ऐसी बात मत कर अपाजी के काम है म तो प्यार वो लगाओ मिटने वाला कहा है अब बेकर में हम यहां क्यूं पड़े हैं हम जा रहे हैं घर चोड़कर तू सच में बुरा वान और तो क्या अपाजी मुझे आने रहे नहीं है मैं कुछ ने सुनगा है इधर अच्छा सेवा करूं की कुछ भी हो नौकर नौकर ह में रिष्टा ही होता है आज करूं क्या हुआ सब क्यों क्या वोगया सब खटम हो गया ना नवसी दोनों में धरी जिन्दगी बरबाद कर्दी मेरा काम कर रहा है यह सब ब्ला क्या और नवासी पसकी का मिने चाहिए आपका कामी ने चाहिए क्रिश्णा वह भगवान विया कर अगर मुझे बुलाएगा तब भी जान जाने तक शाम होने तक मैं इस घर में ना ही वापस लोटूंगा और ना ही देखूंगा जा रहा हूं तब तक तो मुझे देखे बिना नहीं रह पाएगा बेटा नानी आज स निकाले के लिए कह रही है तो भी और होते हुए और काम करें तो तो अच्छा लगेगा क्या हां तू सच कह रही है इसका मतलब पी पी मैं आ है नवाथ्व का थिस्तिक के लिए अजूरू और भी हिस्दार इस नाम पर हो जमीन जायढ़ है या फिर आप लोके किसी को प्रण करने की आवाश्यक्ता नहीं है मैं खुद बात करूंगा वो कोई भीर है शूर है या को रणदीर है वो भगवान का बेटा है रिश्चिदार का बेटा है या इस घर का चिराग है ऐसा प्रैस्नी कर रहें ये जमीदार जी कितनी सही बात कही है आपने जमीदार जी जो खयाल मेरे दिमाग में नहीं आया वो आपके दिमाग में कैसे आ गया शाबाश कल ही मैं कृष्णा को गोद ले रहा हूँ कि ये क्या अपाजी गोद तक वगयरा लेने की नई बात शुरू कर दी इतने दिन जो नई था आप उसकी ज़रूत है क्या कि अगले हफते श्री कृष्ण की आतरा करूंगा ऐसी मैंने कसम खाई है और उस दिन बेठे को भी साथ लेकर आऊंगा कहा था वो सब ठीक है अपाजी लेकिन इतनी जल्दबाजी करने से दस लोग दस्तरा की बाते नहीं करेंगे क्या इसलिए उन दस लोगों का मुह बंद करने के लिए ऐसा मैंने फैसला किया है अब कुछ भी कही आपाजी मुझे यह सब अच्छा नहीं लग रहा है तो फिर जाने दे जाने दे अगर तुझे अच्छा नहीं लग रहा है तो छोड़ दे अगर तेरा मन नहीं है तो तो मेरे जबरदस्ती करने से क्या फायदा बस मेरी आखे बंधोने के बाद तुम्हारे हाथों से मेरी चिता को आग मिले इसलिए मैंने ये सब प्रबंद किया था मेरे मरने के बाद अपाजी आपका जो दिल करे कीजिए लेकिन एक बात जान लीजिए आपके प्रती मेरी सेवा और मेरे प्रती आपका जो प्यार है वो आप किसी और को नहीं देंगे अपाजी नमस्कार राम जी नमस्कार आईये आईये ये क्या अचानक से दत्तक लेने का कारेक्रम रख दिया ये मुझे बहुत पहले करना चाहिए था और सचके है तो अगर हमारे समधी जीने मुझे याद नहीं दिलाया होता तो शायद मेरे दिमाग में ये बात कभी नहीं आती फेर भी एक नौकर को ये कोई नौकर नहीं है मेरी जान है मैंने इसे भली जन्द नहीं दिया लेकिन मेरे बेटे से बढ़कर है मेरा हर शब्द इसके लिए विदवाकिस से बढ़कर है मतलब राम जी के लिए अनुमान की तरह है नहीं दश्रत के लिए श्री राम चंदर जी की तरह है यह यतना भी बड़ा महान वेक्ति नहीं है ससुर्जी कि दावाद जी मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं यह कितना विश्वास घाती इंसान है यह आप खुद ही देखिए इधर आ क्रिश्णा चाड़ों क्या हुआ यह सब क्या है मैं नहीं गहूंगे का तो तो मुझे मार पीट कर या सबर्दिस्ति ले आए किसी पागल को मार पीट क कर नहीं तो क्या उसकी आर्थी उतार कर बैंड बाजे के साथ ले आएंगे कि अब अच्छी बात है ससूर जी आप के सामने आपके दामाद को एक नौकर लात मारता है और आप यह देखकर चुपचाप खड़े हैं बहुत अच्छी बात है बहला इन्हें क्यों दुख होग मार खाई है तुमने इन्होंने तो नहीं ना इस जत्मान मर्यादा छोड़कर इस घर में घर जमाई बनकर आया है इतना सब हो जाने के बाद इस घर की छटके नीचे अब हम एक मिनट भी नहीं रोकेंगे चलो यहां से बोलिए पिता जी हम ये घर छोड़कर चले जाए या आप इसे घर से बाहर निकालेंगे आप ही फैसला कीजिए चाहे इसने घलोथी की हो चाहे इसने हमारा सर जुकाया हो मेरा कृष्णा यहीं पर रहेगा और जो कोई यहां से जाना चाहता है बिना किसी परेशानी के यहां से जा सकता है हफते में एक बार बिना बताए जाते थे इसी के घर क्या? हाँ, जो पैसे लेकर जाते थे, वो इसी के लिए क्या, हाँ, एक ही बार उसे जितना चाहिए, उतना दे कर भीजवादो, समझ गये, अपपा जी, बोलो, एक बार वो मुझे छोड़ने के लिए राजी भी हो, लेकिन मैं उसे नहीं छोड़ सकता, इन गहलेलू जोड़ों में हम बला क्यों पड़ें, चलो चलते हैं, हाँ, चलते हैं, क्रिश्ना, मेरी बात सुनो, मैं आखरी बार कह रहा हूं, उसे छोड़ दो, मतलब, वो तुम्हारे लिए मुझसे बढ़कर है, ऐसा मत कहिया अपजी, आप मेरे भगवान है, तो फिर जिद क्यों कर रहा है, छोड़ क्यों नहीं देता उसे, नहीं हो सकता अपजी, बहुत बड़े इंसान हो तुम, बहुत इज़त रखी है तुमने मेरी, तुम्हारे लिए माय अपनी सगी बेटी को भी दूर रखने के लिए तैयार हो गया, लेकिन तुम छे, क्रिष्णा, यह सब क्या है, तो इनकी बात सुनने से इंकार क्यों कर रहा है, मेरी बात सुन देटा, इससे क्या बात कर रही हो, अगर इसकी नजर में मेरी और मेरे शब्दों की कोई यहमियत नहीं, तो इसे इस घर में रहने का कोई हां जोगा जा नेकर निकाल अपजी अपन्जी अपन्जी, अपन्जी अपन्जी देखो इसे, एक लावार इसको वारिस बनाने चले थे मेरे ससुर जी एक कुत्ते को सिगहासन पर लाकर बिठा देने से उसकी जात बदल सकती है क्या सौरे पैस्ति ले जाकर उस लड़की पर उड़ाकर बरबाद कर दिया, चल निकल अपन्जी गर्में कौन है कोई नहीं है एए गर्में कौन है बोल सच में सब लोक श्री कृष्णी की यात्रा पर गे हुए जालो डुकिये आपका बक्सा चेक करना है मेरे सवाल का जवाब तू देगा तुमने इसे कहीं देखा है नहीं देखा यह कहां मिलेगा फिलाल तो यहां नहीं है कहां गया है वो श्री रंगापत्ना गये हैं वहाँ वो श्रीकिष्ण वगवांची के मंदर के पुंड में इस्तनार करवाने से इंदू ठीक हो जाएंगी सोचकर गए हाँ हलो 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 सार सार अरो कर दो कर दो पूजा करवाने के लिए परची कहा मिलेगी काउटर पर परची लेकर आstawे ठीक है पंडीजीक इद व frenel दो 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 मेरे इंदो दो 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 है इंदो है यह है डूट प्रेशना बहुत रोया बेचारा मैंने इससे पहले अपने क्रिशना को रोते हुए नहीं देखा आपने मेरी वज़े से उसे घर से बाहर निकाला ना नहीं मैं ही उससे कहीं दूर चली जाओंगी आप उसे अपने पास बुला कर वापस रख लेंगे माजी आप इंसे कहिए ना मान चाहिए ना तो आपचा है तो मैं आपके पैर पढ़ जाती हूँ एए जाने आप्चे! एंदू, डुपकी लगाओ, पानी में! हाँ, ऐसे! एंदू! क्रिष्ला! क्रिष्णा! एंदू! क्रिष्णा! चोड़ा पुचे! क्रिष्णा, बचा सकता है तो बचा ले! देखता हूं तुझ में किता दम है! क्रिष्णा क्रिष्णा कर द devoted दो सुप झाल कर दो जो इस भूल कर दो कर दो कि यु up कि वाढ कि यह इसे जांसे मार दो छोड़ना नहीं कि आप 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 कि आप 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 कि आप' कि आप आप कि एसे कि कि अटें झाल झाल करे तेरे टुकड़े करके तुझे मारने से भी किसी को पाप नहीं लगेगा कुछ नहीं होना चाहिए बाहर लोगों की भीड़ देख रहे हैं ना पूरे केड़ा की लोग यहां हैं चाहिए तो फॉरेंग से स्पेशलिस्ट बुलाईए मनी इस नोटे प्राब्लम पट इसकी जान बहुत ही कीमती है देखिए यहां पर कोई मत रहिए प्लीज बाहर खड़े रहिए क्रिश्णा आपके घर के नौकर क्रिश्णा के लिए कितने लोग आंसू बहार आए हैं देख रहे हैं आपके घर में जगना होने के कारण जिसे घर से बहार निकाला गया उस क्रिश्णा को कितने लोगों ने अपने दिल में बसा कर रखाया आप देख रहे हैं सर कितने लोगों का प्यार और विश्वास हांसिल करने के लिए उसके पास क्या है धन दौलत नहीं है, जागिर नहीं है, नहीं अधिकार है उसका अस्तर क्या है ये आप जानते हैं सर? अगर दस लोगों का बला होता है तो मैं अपना सर कटवा भी सकता हूँ और दूसरों का काट भी सकता हूँ आपकी सिखाई हुई सिर्फ यही एक बात आपकी सिखाई हुई सिर्फ यही एक बात और इसी एक बात से हमारे लोगों की जिन्दगी में खुश ही आई अगर अभी मैं सचाई चुपाऊंगा तो उसका पाप मुझे लग जाएगा मालिक बड़ी बेटी को याद करके आपका मालकिन का दुख दर्द देख नहीं पाता था इसलिए उसने आप सबों को एक करने की कोशिश की किसी भी तरह आपके दामाज जी को मना कर साथ मिलाने के लिए मैं और कृष्णा सबरी मले जा रहे हैं कहकर त्रिवेंद्रम चले गए जिस वक्त इन्होंने वहाँ अपना कदम रखा तब वो सिर्फ एक राज नहीं था रावण राज बन गया था भाई साब कहलाने वाले एक माफिया लीडर का खौफ सबकी दुलों में बसा था सरकार खोकली हो चुकी थी वहाँ भाई साब का ही राज चलता था और उसके छोटे भाई बाला नायर का दरबार राजू हाँ दीदी इस टब्बे में खिचड़ी है दुपयर को खा लेना ठीक है हाँ दीदी अपना ख्याल रखना चलती हूं दुपया दीन साहा पो बुट。 बुट पॉलिट बुट पॉलिष वूलिष बुट पॉलिष बुट पॉलिष भाई साबनें दुबे से खों किया था तो दिन मा हैंघे कह रहे थे हूंची वह मादव शास्तिरी पैसा नहीं दे रहा है टपका दूं क्या फ्रां तो किंटज़ों कर नहीं कि साथ हुआ रोपया दीजिय यह आता है इसे माफ कर दीजिये पया पका तो गया है एक उन्दा है दिखता नहीं तो क्या हुआ सिर्फ कत्मों की आवाज से समझा चाहिए न ला है आप जल्दी से बाइया आप कर दीजे बहुत है आप जोड़ दीजे हैं आप जोड़ दीजे आप जोड़ दीजे आप जोड़ दीजे हैं क्या हुआ है चल निकल कोई कोई से मुझे माचाई ये ओिल्दीजे हुआ। हुआ है हुआ है। है आज इधर कैसे है ची क्या हुआ बहुत गुस्से में दिख रहे हो तू हमारी जिंदगी भी कोई जिंदगी है हम ना मर्द हैं ना मर्दों की तरह जिंदगी जी रहे हम क्या हुआ अपसे दस साल पहले वह भाई साब एक मामुली गुंडा था यह सारे पॉलिटिशन लोग अपना सिक्का जमाने के लिए उन्होंने उसके साथ हाथ मिला लिया उसकी ताकत को बढ़ाया और आज वो जिसका नाम लेता है उसी सम्मान देते हैं और जब तक ये पॉलिटीशियन लोग भगवान का प्रशाज समाज कर खाते रहेंगे तब तक हम उसका कुछ भी नहीं बिगार पाएंगे ए तेरी बीपी बढ़ गई ये लगता है एक बार हमारे आश्रमें भरती होकर ट्रीट्मेंट करा ले पाखलों की तरह बात मत कर माना की हम उसे रोग नहीं पा रहे हैं लेकिन उस पापी कांति करने कोई न कोई फरिष्टा जरूर आएगा अब तक ये यूनिफॉर्ण किस लिए ये लाठी किस लिए लॉयन ओडर को निष्टा से कंट्रूल करने के लिए सर सरकार ने ये लाठी दिये है कहीं भी कच्रे की तरह फैखने के लिए नहीं इसे समाल कर रखिए अरे बाप्रे कहां के रहने वाले हो सर वह हम वो मैसूर क लग रहे हैं भाईया आप इस आश्रम के मालिक जैसे लग रहे हैं हम यहां ट्रीटमेंट के लिए आए हैं अगर आप थोड़ी सी सिफारिश करेंगे तो हम जल्दी सी इलाज करवा कर चले जाएंगे भाईया रेकमेंडेशन की कोई ज़रूवत नहीं है रेसेप्शन पर म वे मेरा दोस्या शरमीला है मैडम वैसे इसकी एज का महले के रेंज बाड़िया है बीमारी क्या है अब क्या बताया मैडम सुनने में बहुत ही सिंपल है हुं जेलने में बहुत ही होरिबल है मुझे बहुती सुंदर और सुशील लड़की को डॉमेस्टिक देखते ही उसे देख ते ही कमर पर नजर जाती है और बहुत ही बुरी तरह ढडाक से घर जाता हूं मेडम नंसेंस। मैंने ऐसी बीमारी नहीं देखी। चांस ही नहीं है। ये लेटेस्ट बीमारी है। इसका लक्षन ऐसा ही है। क्यों? बाद में होश ही नहें रहता। आओ अब क्या करूं कैसे उठाओ इसको अब घरवानों को मैं क्या जवाब दूंगा एक रवाइब अधर इधर आना यह सब क्या है कि यह सब क्या है सेच में रोगी है यह कोई ड्रामा है खुला ड्रामा मुझे जगाई था पैर पंच रहे दिमाग बन जा रहे तुझे क्या करना है यह जब निकले यहां से तर्फाग वालागा तेरी जातका टकिट दो जलो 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 उड़ा भाई मैं काहा हूँ भाई यहां इलाज करवाने के लिए और यह हमें कुट्टे की तरा मार कर भगा रही है उपर से हम दूर से आये हैं मैसूर से आये हैं हाँ मैसूर से ही जल्दी से एडमिट करो इनकी बीमारी के बारे में तुम जानती नहीं हो इंदू पहले ही बीमारी के बारे में कैसे पता चले आप लोग बहुत दूर से सफर करके आये हैं जाकर आराम कीजेंगे पक्या दीदी को देखा साक्षत माहलक्ष्मी जैसी है एक दम बिल्कुल बिल्कुल मालकिन की तरह इसकी जातका यह तेल एसे क्यों रखा है इस तेल को कान में डालते हैं कि बदल में लगाते हैं कि सिर पे डालते हैं किसको पता है यार यह लोग हर चीज के लिए तेल लगाते हैं अच्छा रहेगा मतलब यह गदे का तेल है निमाग है या नहीं नीचे रखो बहुत महंगा तेल है वह रखो नीचे पतिया चोड़ दें यह डॉंकी को आईल है यार अगर वदन पर लग गया तो हम पीछे से लात मारते रहेंगे ऐसा है तो इसको फेंग देता है नहीं तो में अरे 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 सम्मल कर ठीक से खड़े अरे यह ना है हाँ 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 मैडम छोड़ूंगा तो आप नीचे गिर जाएंगी वो सम्मुझे मत सीखा हाँ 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 केरला का खाना बहुत ही बढ़िया होता है नारियल के तेल से बनाते फिर भी स्वाधिस लगता है मैसूर में आप लोग कहा रहते हैं वहां रामचंद्र जी नाम की एक व्यक्ति रहते हैं आप उन्हें जानते हैं क्या पानी लीजे पानी उन्हें कौन नहीं जानता दिदी वह बहुती बड़े व्यक्ति है बहुती बड़े इंसान है वो मैसूर में ऐसा कोई ने जोने नहीं जानता हो थोड़ा सा चाल लीज दीदी एक मिनिटकी एंट याघ वह चांज कीजिए आपका भी हमारी जानकी जी की तरह बहुत भड़ा दिल ईदी आप उन्हें थि जांती तो मैं इसाथ लोगों का भला करने वाले व्यक्ति है वो और शायद आपको एक बात पता नहीं होगी उनकी कोई बड़ी बेटी अपने पिता से रिष्टा तोड़कर किसी और से शादी करके उसके साथ भाग कर चली गई कहते हैं देखा उनकी कहानी सुनकर उनसे कोई रिष्टा ना होकर भ हो गए हैं पूरे पच्चीस साल फिर कभी उस इंसान का नाम इस घर में लिया तो ठीक नहीं होगा दूप में घूमकर जब ठकावट होने लगे चाव में आगर बैठो थोड़ा सा पानी पीओ थोड़ा पानी के साथ जलजीरा मिला कर लेकिया जलदी लेकरा मान गए यार दीदी के हाथ का बना खाना अम्रित है उस सम्रित में दीदी के पती परमेशों ने नमक मिर्च के जबरदस तड़का दे दिया है उसका जटका अभी तक लग रहा है वो सब छोड़ यार छोटी मुटी बाते हैं लेकिन शुक्र मानो अपने बिमारी का ड्रामा जबरदस काम कर रहा है ड्रामा चाहे कुछ भी हो उस लड़की से तु थोड़ा बचकर रहना उसके साथ बात करना और इन पत्थरों से सर टकराना एक जैसा ही है अरे सर पटकनी की बात ही नहीं आती यार हम जो कर रहे है वो सिर्फ ड्रामा ही तो है ना लेकिन एक बात याद रखना ये जो बात है वो तेरे और मेरे बीच में ही रहनी चाहिए किसी तीजरे इंसान में लिखनी होनी चाहिए लाइक हो गया बेटा जस्त अभी लाइक हुआ ने के लिए הא कर बीमारी के नाम पर जूट बोला अले तुम लोगे ज़्हुटीं नहीं खा सकते ऐसा कौन लग लगा है तुम लोग बीमारीगा धों करोग्य के क्या खालो हट ये सोच्त्यूए भी डर लाग रहा है यह पूरी दुनिया जानती है मैं पैरों से अपाईश हूं एक अंदा हूं पैरों से अपाईश अंदा अरे बाबर मुझे गुस्सा आता है मैं अकला आता हूं और कुछ भी बोलता हूं तुमें इससे क्या बतला दूर खड़ा रहे बटले मैं बटला हूं किदर भीमारी अब आए ना रास्ते पर जड़ा पास आओ यह सब तुम रोज खाते रहते हूं ना आज के बाद शिंग चना पिस्ता बादां वगरा यह सब मेरे पास भी आ जाना चाहिए हां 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 ठीक है तू शाम को आखर मेरी मसाच करेंगा वी तो या विदाउट नो बहुत तकलिफ होगी कोशिश करूंगा कुछ भूल गए ना तो कहां है वो मीटर कौन सा मीटर भाइं थर्वा मीटर है कि कुछारी प्रहमोज सब के कलेक्शन में भाई साब को मिलने वाले हिस्से में से एक पैसा भी कम नहीं होना चाहिए अहां ठीक है अगर भाई कहें तो सिर्फ आर्थी नहीं तेरे पूरे शरीर को सिग्रेट की तरह सुलगा कर रख दूंगा गूर क्या रहा है सरजुका सरजुका साले बाला भाई यह मेरे दोस्त का रिश्चेदार है यह यहां का रहने वाला नहीं है करना टक्का है यह सर जुका यह सर जुका ना वह आपके बारे में कुछ भी नहीं जानता माफ कर दीजिए यह अपना सर जुका ना जुका बुरा मत माने भाई माफ कर दीजिए प्लीज भाई फोन क्यों मरने की बहुत इच्छा हो रही है क्या बाला नहयर से टक्राने का अंजाम होस्पिटल नहीं है सिर्फ मौत पदाने कुद को क्या समझता है या वह अभाई तो बहुत नहीं नहीं जूटेगा के जीना सीख ले प्यारे तू अपने गमों को मिता दे तू अस्खेल कर जीले तू एक फिक्र को दूए में उडाके मस्ति में जूमके गाके किसी ने ने देखा पक्या देख रहा है मुफ में खाना मिलता है इसलिए पेशेंट की तरह नाटक करके कैसे लोगों को धोका दे रहा है छोड़नानी चाहिए इसे करवाना चाहिए वह सब करवाया हमसे आज मैं उसे नहीं चोड़ूद तो वह हमारी पोल सब के सामने नहीं खोलेगा क्या हमारी यहां आने का मकसद क्या है ए जीवन मेरा है सुना सबसे बेगाना ना कोई है अपना ना कोई सपना सब्सक्राइब अपने पर अपने कंदे पर रखने के लिए वो को योगा पंडित है क्या जा फिर किसी आश्रम का स्वामी है क्या दोनों भी नहीं है वो मेरी और आपकी तरह ही मेरे देश किदर ती सोना अउगले की तरह किसान का बेटा ही है यू आर करेक्ट मैं समझ नहीं पाया थोड़ा साइड माना प्लीज आ गया तेरा चेहरा देखता हूं तो मेरे दिमाग में सिर्फ कॉमेडी आइडिया आते हैं काम कर क्या तो एक अच्छी सी रिलेश्मी साड़ी पहन कर बालों में गजला लगा कर बदन पर सेंट मार कर मेरे पैर दबाएगा तो बहुत बजाएगा सुनिए इंदु जी मैंने वो यहां यहां उपर मैं बोल रहा हूं आप ऐसा क्या देख रही हां अरे ऐसा देखा मत कीजिए पताने के लिए तो मैंने आपको बुलाया ठीक है देखिए कोई बात नहीं है लेकिन कभी प्यार भरी निगा से देखने की कोशिश मत कीजिए आ अधिमी तकीटा अधिमी तकीटा जब शुरू हो गया ना तब चक्रा कर नीचे गिर जाओंगा और जहां निकलकर भगवान के पास चली जाएगी यह कोई नया ड्रामा है अरे ओ पकिया बता दे यह कोई संपूरना रामायन का नाटक नहीं है समझा उसे देखिए मैंने मै मुझे बार-बार गिराय मत किजी मैं आपके हाँ जोड़ता हूं नहीं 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 करके बोलने के बावजुद अपने प्यार से अपना सर उठाकर मुझे देख ही लिया ना कोई बात नहीं है वैसे मैं मौत बहुत से नहीं डरता लेकिन आपको ऐसे परिशान करके मैं ऐस कि अगर मैं उसे प्यार बड़ी नजरों से देखूंगी तो वो पेड से गिर जाएगा लेकिन मैंने तो उसे उस नजर से देखा है नहीं तुम्हें उससे कोई लगाओ नहीं है ये सच है वो तुमारे लिए बार-बार पेड से गिर कर अपनी जान दे रहा है ये भी सच है अब सोचो कि तु मुझसे बहुत प्यार करती हो सोचो सोचो जूट मूट का सोचो एक डॉक्टर एक पेशेंट दवाई की तरह एक ट्रीटमेंट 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 एक खटे-खटे नौजवान के जिंदगी तुमारे हाथ में मैं तुमसे प्यार करती हूँ ऐ पिलीज बीस जोरे ट्रीटमेंत चीए दो मुझे जी मैँ करना हमक। खुष़ खुष़ लोगarten कि खोड़ेचramento करते हैं कि अशनाव вижу मुझे मध्सें के मेरा भूम रहा है say I love you क्या कहा I love you यह क्या अब मेरा सरघ्वम क्यूं ने राया मेरी नॉस्से थीक होगे क्या तो फिर Dashoise कब करें हाँ हाँ शादी नहीं momentos nights love the rules change मेरी बात सुनिए हम भाग चलते है सर भाग चलते ही एक बात कहने पर आपने मुझे कितनी जोर से चाटा मारा ऐसे में किसी और की बेटी को माभाप से अलग करके आप तो भगा कर ही लिया आए ये बात जानकर रामचंदर जीनी आपको इसी तरह एक चाटा मारा वो गलत था क्या सर उस दिन एक प्रेमी बन कर आपने जो किया वो आज पिता की जगा पर खड़े रहकर सोचने से आपको नहीं लगता कि आपने उस वक्त बहुत बड़ी गलती की उस दिन जीनों ने आपको चाटा मारा वो आप एक इतरह एक पिता था आपने उने कितनी बड़ी सजा दी बीस सालों से अपने माबाब से दूर रहती आ रही है बेटी बेटी से दूर रहते आ रहे है वो माबाब एक दुसरे की याद में सिर्फ आसू बहाते रहें मुझसे उनका दुख देखा नहीं जा रहा था इसलिए आप सब को फिर से मिलाने के लिए मैंने यह आने का फैसला किया सर सर आपने हमारी घर की बेटी से शादी करके इन्हें हर तरह का सोग दिया उसी तरह इनके माबाब को भी वो खुशी दे दीजी तरह स्वती हम काली में सूर जा रहे हैं इस जनम में तू बदलेगा नहीं करके सोचा था लेकिन बदल गया इस पुलिस वाले की नजर तुम्हारी अच्छाय को पैचान नहीं पाई आप सॉरी कोई बात नहीं है सर भगवान आपकी जोली खुशियों से भर दे टिकेट रड़ी है जा सकते हैं पिताजी कितने सालों बाद मैं पिताजी से मिलने वाली हूँ कृष्णा पिताजी मुझे अपनाएंगे न आप कैसी बात कर रही हैं मेरे मालिक मेरी बात को कभी ने टालते मैं अच्छी तरह जानताओ कि उन्हें कहां दबाना चाहिए उस घर में मैं उनका सगा बेटा ना होते हुए भी फूल इंचाज मेरा ही है इसका मतलब पिताजी ने मुझसे जो वादा किया था उन्होंने वह पूरा करी दिया कैसा वादा वही मेरे जनम के बाद मा जब फिर से गर्वती हुई तब पिताजी ने मुझसे पूछा तुझे भाई चाहिए या फिर बेहन मैंने कहा भाई चाहिए लेकिन लड़की पैदा हुई उस वक्त मुझे बहुत ही बुरा लगा तब पिता जी ने मुझसे एक वादा किया कि मैं तुम्हें एक प्यारा सा भाई जरूर दूँगा वो वादा उन्होंने तुम्हें दे कर पूरा कर दिया कि अपैं कर छोर ndबत्र कर ऑपन कव्हीं देवित अपनिए को नहीं है अब तक यहीं सब मेरे कानों में पहली बार कि अलगंवे आपने मुझे का नाम दिया अपने सचे दिल से मुझे मुझे अपना भाई कहा आपका यहसान मैं कभी नहीं बोलूँगा कृष्णा कभी नहीं बोलूँगा सिर्फ भाई कहकर बस इसी एक बात से तुमने उसका कर्ज चुका दिया अब मैं कैसे चुकाओं ए जी वो दिल में कोई आशा या लालच लेकर यहां नहीं आया है जानता हूं लेकिन उसका कर्ज चुकाना मेरा धर्म है और चुकाऊंगा कैसे अगर उसे मंजूर हो तो इंदू से मैं उसकी शादी करवाऊंगा देखो तुम किसी भी तेल से मालिश करोगी ना तब भी मेरा रोग कभी ठीक नहीं होगा इसके बजाए एक आदा किलो लडडू एक दू लीटर बादामी दूद एक तीन किलो वो पिस्ता बादाम सब मिक्स करके लेकर आओगी तो बड़ी महना से खाप लिकर ठीक होने की क अब आया लाइन पर साला मीटर डालूंगा तो मीटर सा बार आजाएगा जो करना है कर साले क्या कर रहा है देख उदर क्या यह क्या डॉक्टर पेशेंट इतना सब्वादस चिपक कर आ रहे हैं उश्पा दूसरे पेशेंट को देखो कैसे नायर जी उपर तो ठीक हूं ले वह इस जनम में तो कभी ठीक रही होगी खाने पीने के लिए देंगे उसके सारे में यहीं कहीं जी लूँगा बिल्कुल वही केस है हमारे गाउं के गंगाराम घंजकर को इसी तरह की बीमारी जकड कर बैठी थी फिर पंडित शुकला चारे जी ऐसी एक मंत्र की चड़ी ल होगी तु खुझाया का तो शायद होगी इन बेकार की कोशिशों से कोई फायदा नहीं होगा ऐसी बात है तो मंत्र पढ़ना होगा हां पढ़ना ही होगा ओम काली नी कपाल नी दुख दरिद्र हार नी भूत पिजा संहार नी ओम चाम उंडे विच्चे फट ओम क्रेम ग्र अब कई नायर भाई कुछ मैसुस तो हुआ होगा तो फिर इतना रो क्यों रहे हो बेटे मेरी इस लाइलाज बीमारी की वज़े से तुम लोगों को जो परेशानी हो रहे उसे देखकर मेरे दिल में जो भारी खुशी शमाई है वह खुशी उबल उबल कर आसू बनकर मेरी इस आंखों से बह रहे है पेटा इसे खुशी के आसू कहते है अरे बिल्कुल सही यही सब हो रहा था हमारे गंगाराम घंचकर के आंखों से भी पहले ऐसी खुशी के आसू निकले उसके बाद वो पेरों पे खड़ा हुआ यह पक्या जैले पीले जीले अब भी बिमारी ठ काफी है कल से आम स्पेशल ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे ठीक है चलिए ठीक है मुझे पता है लोगों को कैसे दोड़ाते हैं तो जल्दी यहां से भागेगा हां बजने वाली है तेरी बैंड रहे स्टॉप बिकाड़ी पक्या हां शौक ट्रीटमेंट का काम हम कल से अब यह बचाओ बगवान अब बाग रहे बाग रहे अब प्रिश्णा यह सब कार में रख देना मैं कस्तूरी के लिए कप्रे लेकर आती हूं आपके लिए अच्छी से साढ़ी ले लिजिए देखते इस धरे के धरे रह जाने जाए तो अधाने निकल भे निकल यहां से तुझे कुछ लेना था ना बोलना इतना शर्मा क्यों रहाया बोलना वो मेरी दूसरी आइटम के लिए जैकेट के अंदर पहनते हैं ना बहुत मालूम नहीं है बाई मालूम नहीं है इडियाट देख इन लोगों में से किसका साइज फीट होगा बता पूरा ही तोरी लोगों अलोटल में हो क्रिश्ण आपाओं बॉल कि मैने जीजु को मना लिया आइए अरे तुम नहीं जानती क्या मा मैं जिसका में हाट डालता वो होना ही है अच्छा तुम लोग कब आ रहे हो अरे हम कल ही निकल रहे है मां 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 दीदी एकदम मस्त है मां कि अ क्यों जल्डेशा रहे हैं तुम सब का अब तक मैंने बहुत ख्याल रखा है तीन महीनों से मैंने किसी कर रहा क्या है या फिर किसी का मार्डर किया है इसी का मैंने कुछ भी उखाड़ा क्या इससे मैंने क्या पूछा, क्या पूछा, और बदले में इसने क्या क्या, क्या क्यो, पब्लिक के सामने इस बाला नायर के गालपट, चांटा मारा, और मेरी इजदमान मर्यादा सब मिट्टी में मिल गई, अक्थू, इससे इसकी सजा मिलेगी, मुझे भी बात करनी है, बात करोगी, रुखो, देता हूँ, दिदी, बात करोगी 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 सब को अच्छे से गरम होने दे जी भर कर पीने दे बाई वो आरा है कौन है वो आश्रम में रद्धा है बाई यहां क्यों आया पूछा था ना उसने तो नहीं बताया इसलिए यह बताने आ रहा है अजय करें जाकर पूछ उससे तो अब करें तो है अब यह जाले साथ अब रहा का साइच बताने के लिए इतनी दूर से तुए यहां पर आया है हुआ है वे! भाईया! इसे मच होटा भाया! इसे जान से मार तो, भाईया! इस पापी को मच छोड़ना भाया! मार दो इसे भाया! मार दो! इस पापी को मार डालो भाया! इसे इंधरती में जीने का कोई अविकार नहीं है! इसे बचने नहीं चाहिए! भाया! इसे मार दो भाया! इसे जिंदा मच छोड़ना भाया! आचारे जी दूद लेकर आईए आप ये क्या कह रहें स्वाबी जी अन्याया धर्म को रोकने के लिए उस भगवान को मंदर के किसी मूर्ती के रूप में प्रकट होने के आउशक्ता नहीं वो इस प्रकार किसी मनुष्य के रूप में भी प्रकट हो सकते हैं अभिशेक तो इनका होना चाहिए अरविंद क्या हुआ भाई साहब के भाई बाला और उसके आदमियों को me क्रिष्यना ने मार डाला क्रिष्यना चलो मेरे साथ कहां के हो से कहीं दूर इससे पहले के भाई साहब हम Kell ninety हमारा यहां से निकल जाना ही बैतर होगा बिना मतलब की बात मत कर कृष्णा ने जब बाला नायर को मार डाला तब लोग इसी कितनी जयजयकार करने लागे पता है उन सब को मारने वाला कल भाई साब के भी टुक्रे टुक्रे करके रख देगा बस करो कुछ और मत बोलो मेरी पत्नी की जान लिए उसके गुस्से में कृष्णा ने बेशक उसे मारा होगा इतनी सी बात के लिए लोगों के याशू पोचने के लिए इस राज्य का उधार करने के लिए गुंड़ा गर्दी को जर से मिटाने के लिए कृष्णा यहाँ यहाँ ऐसा मत सोचना भगवान के लिए हमें हमारे हाल पर छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए कृष्णा चलो यहां से कृष्णा जिन लोगों ने तुम पर विश्वास किया तुम्हें अपना माना तुम उनका दिल तोड़कर जाओगे क्या कृष्णा तुम हमारे साथ चलो प्लीज क्रिश्णा कर परोन का उत कर विल कर अरण! क्रिश्ना दो दिन बाद हमें मैसूर चलना है ठीक है ना आपकी मर्जी है है क्रिश्ना कहां छुपा है तू मैं तुमसे मिलने के लिए बहुत बेचैन हो रहा हूं तू मेरे लिए यहां मता तालिया बजाकर जिन लोगों ने तेरा भिशेक किया ना इन लोगों के लिए आजा मैं तुझे यह पानी दे दूँगा अपनी प्यास बुझा लेकिन तुम्हारा जो रक्षक है न उस क्रिश्ना को बस सरके एक बार यहां आने के लिए बोल उसे बुलाना बेटा ले थोड़ा पानी पिले हमारा भाईया डरता नहीं है वो एक शेर की तरह आएगा और तुम सबको जिंदा नहीं छोड़ेगा अरे वाह अच्छा है बुला उसे भाया क्रिश्ना हाथ अटाईये नहीं क्रिश्ना हाथ अटाईये मेरी बात सुनों क्रिश्ना अटाईये क्रिश्ना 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 बेरी बात सुनों क्रिश्ना वो कोई मामुली लोग नहीं है वो तुम्हें मार डालेंगे तो मार ने दीजे दस लोगों का भला होता है तो मैं किसी की जान ले भी सकता हूँ और अपनी जान दे भी सकता हूँ क्रिश्णा नहीं, नहीं क्रिश्णा प्लीज बाबा भाई वो अभी तक नहीं आया आएगा, वो जरूर आएगा वो तू है, तूने मेरे भाई की जान ली अरे तूने मेरे भाई और उसके आदमियों को दोड़ा दोड़ा कर मारा तो मुझे लगा कि तू कोई भेयानक राक्षस जैसा आदमी होगा अरे तेरे मुँपर तो ठीक से मूचे भी नहीं निकली है तो पिर कहां से आई तुझ में इतनी हिम्मत, यह ना ही तेरा गाउं है, ना ही तुझ यहाँ प्रपैदा हुआ है और नाहीं तेरी कुछ सेना है तो फिर कहां से आई तुझ में इतनी हिम्मत तेरी जैजेकार करने वाले इन सारे कीडे मकोडों को तेरी मौत का खेल दिखाने के लिए यहां मैंने बुलाया है अब दिखाव साले अपनी मर्दानगी आँ बढ़िया बढ़िया देखो न बढ़िया इनोने हमें तिना मारा बढ़िया देखो न बढ़िया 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 बढ़िय प्यास बुजी क्या बेटा रुजी मैं अढ查 कर दो कि अजसी हो कि तो हह जुई फोड़ जोड़ जोड़ छोड़ सौलेब नहीं बचेगा तू छोड़ नीचे उतार मुझे नीचे उतार निचे उतार मुझे निचे उतार छोड़ मुझे प्लीज मुझे निचे उतार निचे उतार मेरा गाओं मेरा सामराज्य ऐसा कहकर तु बहुत उड़ रहा था ना अब क्यू रहा है हां अपनी मौत का खौफ दिल में बैठ गया गया हां बोला साले थू बोला कुंडागर्दी की बदालोत मर्दान की दिखाने वाला लोगों पर हिंसागर के राज करने वा तुझे सलाम ठोक कर तेरे तलवे चाटने वाले इन भाड़े के टट्टूों की ताकत जो है वो मेरे इन पैरों के धूल के समाने तेरी आखों के सामने तेरे पूरे सामराजा का सर्वनाश करके जब तक मैं तुझे गली-गली में पागल फुत्ते की तरह नहीं दोड़ात यही चीज मैं भी अपना सीना ठोक कर अपनी जांग ठबतबाकर आज कहता हूँ मैं हूँ सबका मसीह क्रिशना तुम लोहों के लिए मसीया सिर्फ क्रिशना ही नहीं पाप यों के लिए नर्सिमा भी है यह ले जब ये क्रिश्णा अपनी छाती ठोक कर जो करने की ठान लेता है वो आखरी सांस तक लड़कर अपने खून का हरे कत्रा बहा कर पूरा करता है अगर तु इस आख से खेलने की कोशिश भी करेगा तो जल जाएगा जल कर भस्म हो जाएगा खबरदार रुख जाओ सर अपिस वक्त क्रिश्णा आज के बाद यहां मताना जाओ यहां से अर्विन ये तु क्या गरा है हम यहां लोगों की जान बचाते हैं जान लेने वालों की यहां जगह नहीं है प्लीज गो एक बार इंदू से इंदू आउड़ सारी इंदू शायद मेरा फैसला गलत है नहीं बाबा मैंने जिससे प्यार किया वो क्रिश्णा था लेकिन आपने जिससे यहां आने से मना किया वो नरसिन्ना था मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं बाबा बाबा मा के जाने के बाद पता नहीं क्यों मुझे इस घर में रहना अच्छा नहीं लगता बाबा यहां से कहीं दूर जाते हैं बाबा कि हो गया हुआ है कि अधा पसका भाग लेए उसे जाब पकड़ा उसे अधा भाई साब के लोगोंने हमला किया है सब लोग अपनी जान बचा कर भागो भागो जल्दी चड़ो हिंदू जल्दी नरसिमा कहा है बोल बोल था थीज़े चौट तो मुझी वह कहीं नजर नहीं आ रहा है भाई मैं सच कर रहा हूं अब हमारा उससे किसी भी तेरा का संब्द नहीं है जिस दिन उसने आपसे दुश्मनी की तब से मैंने उसे कभी अपने घर में नहीं कि मजे छोड़ दिए भाई सारा खेल बिगड़ गया उस नरसिमा की बात सुनकर वह सियम हमारे खिलाफ हो गया आपको अरेश्ट करने के लिए उसने वरण भी शुकर दिया मैं किसी भी कीमत पर इसकी अनुमत ही नहीं दूंगा कहा तो उसने हो मिनिस्ट्र चिनने की धमकी दे दी इतना ही नहीं अगर आपने कुछ गढ़बढ़ की तो आपका एंकांटर कर देगा ऐसा कहा है इस वक्त वस्ती हम कहा है सभी मंत्रियों को अपने साथ लेका दिली ज अब्धा एक है इसे जाने दो में फिनिश अब बॉल बंटी भाईया अरविंद को भाई साब ने छोड़ दिया है लेकिन उनके सूटकेस में बॉन रखा है जिस ट्रेंड से सीम जा रहे हैं उसी ट्रेंड से अरविंद जी इंदू जी के साथ जा रहे हैं आप किसी भी तरह उने बचा लेजे भाई हमारे प्लाउन के बारे में कृष्णा को पता चल गया उस अरविंद को ढूंडने के लिए कृष्णा अपने लोगों को जरूर अलग-अलग भेजेगा हमें भी अलग-अलग होकर उने रोकना होगा अब देर मत करो जाओ अरविंद सर की सुटकेस में भाई साब ने बॉम रख दिया है ओमाई गाड ये बात हम जान गए हैं ये उसे भी पता चल गया है किसी भी तरह वो हमें रोकने की कोशिश करेगा हम सब अलग-अलग से जाएंगी जो पहले वहां पहुचाएगा वो अरविंद सर से पहले व अर दो हुचाएग ये पहां दो हुचाएग अरया है हुचआ हुचआ है कर दो जल्दी चलो भाई वर्न ट्रेन छूट जाएगी यह लो भाई भाई जीए यह को तक हो जूट हो जो यह लो यह लुग हो जो जूट आई जूटी आऊ इस्टकेशंग बांवाव झाया रुख जया ब्रुट युश्णू लुगां जुटी आउ जीए बाद सुनें सूटकेस में और वह है प्ल जल्दी अगर कुछ करने से दस लोगों का भला होता है तो मैं अपना सर कटवा भी सकता हूं और दूसरों का सर काट भी सकता हूं कुछिष्णा गाल है कुछिभा है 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 मुने बिल्दी कर्छिफ है हैं दस लोगों का अगर कुछ बला होता है तो एक की जान जाने में कोई बुराई नहीं है मेरी वज़ा से कईयों की जान बच गई लेकिन मेरी बेटी बेचरी अनात हो गई अब इसके बाद तुम ही उसके सब कुछ हो प्रिष्णा मुझे भूग लगी है मुझे खाना चाहिए क्रिष्णा ने उसके पिता को मारा इंदू सिर्फ यह जानती थी उस सूट के इसमें जो बंब था अगर वो ब्लास्ट हो जाता तो उस ट्रेंज से सफर करने वाला एक भी इंसान नहीं बसता और यह सच्छाई जाने बिना इंदू ने बहुत बड़ी क्रिष्णा ने उसकी खातिर कितनी तकलीफे सही यह बात उस बेचारी को पता नहीं थी वह हमें कुछ बताए बिना यहां से चला गया आप लोगों से भी दूर हो गया अगर उसमें जरावी स्वार्थ नाम की चीज होती तो वह वहीं रहकर लाखों करोरों रुपे कमा सकत लेकिन उसने किसी चीज का लालच नहीं किया उसके दिल में आप बसे थे मन में वेदों से ज्यादा आपकी बातें थी इसके लावा और कुछ भी नहीं था यहीं सचे मालिक कि इंदिरा जी आपकी नवासी है यह बात आपको बताने से कि आपकी बेटी की मौत की खबर भी बताने पड़ेगी या सोच कर रख गया और आज वो अपने दुख दर्द को अपनी परिशानियों को सीने में दबा कर मौत से लड़ रहा है मलिक क्यों रो रही हो बेटा वो जब छोटा था तब से मैंने उसे पाल पोस कर बड़ा किया उसके बावजूद मैं उसे ठीक से नहीं समझ पाया अब तुमने उसके साथ जो भी कुछ किया उसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है बेटा सुनिये ही इस आप देंजर थैंक यू डॉक्टर थैंक यू वरी बच सुन्त्री बगवान बड़ा है उसने अखर मेरे कृष्णा को बचा ही लिया क्या क्रिष्णा को कैसे पटाना चाहिए यह सिर्फ मैं ही जानती हूं क्रिष्णा मैसूर में है अमने उसे पकड़ने की कोशिश भी की मंगर क्रिष्णा क्रिष्णा अज़ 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 नज़ प्रश जड़ अज़ झाल मेरे राज्य में मेरे ही लोगों के सामने तुने मेरी इजद के धज्या उड़ा दी थी हाँ अब देखता जा तु तेरे राज्य में तेरे ही लोगों के सामने अपना साम राज्य खड़ा करके मैं तुझे मिटा कर रख दूगा उड़ा आज्या अज्या रिच्ण वभ्प पॉप पुझे पॉप प्षड़् प्चे पार पड़ा पक्वचित प्ड़ा पर पर प्ड़ प्र अड़ जेक प्ड़ छंड़ कर दो कर दो मिले कर दो कर दो कर दो और अजो ऱ पर वह वह तू हुआ हुआ क्रिष्ण हुट्सा मुझे भी मार मुझे वरना तू ना मर्द कहलाएगा तेरे इस राजी की इजट कोडियों की भी नहीं रह जाएगी मेरा गाउ मेरा देश कहने वाले यहां के लोगों को अपना सर शर्म से जुकाना पड़ेगा क्या हो गया रहे खतम हो गया क्या तुझे पैदा करने वाली इस खटिया मिट्टी की ताकत बस इसनी है क्या तू इस नाजाइज मिट्टी की नाजाइज आउलाद है तुझ जैसे पापी की सजा सिर्फ मौत है तेरे जिगर में तेरी मुट्टी में तेरी जबान में ही सिर्फ जोश भरा है महान लोगों को जनम देने वाली इस धर्थी माने ही मुझे भी जनम दिया है मेरा खुन के हरे कत्रे में जोश भरा हुआ है महात्मा गांधी बंडित जवाहरलाल नहरू शुबास चंद्र बोस लाल बाहदूर शास्त्री चत्रपति शिवाजी महाराज सर्दार वल्लभाईव पटेल वीर भगत सेंग मंगल पांडे इन्ज सभी महाराइव पांडे इन्ज महान लोगों ने इसी धर्ती पर जनम लिया है कुते ऐसी धर्ती पर तुने जनम लेकर इस देश की आन बांच शान मान मर्यादा को मिटी में मिलाकर तुने मेरे अंदर के नर्स जिम्मा को हिरने कशब बनकर ललका रहा है उसके सामना कर हाँ कि हमारे आगे हाथ पैला कर पानी मांगो शर्बत फिलाएंगे दूद मांगो खीर खिलाएंगे प्यार मांगो सीने से दिल निकाल कर देंगे अगर धोका देकर हमारी इजदत के साथ खेला तो जिन्दा ही कार देंगे कि अक इससले और मर आप पार तरिजत कमा एसाले मार ने है अड़र रएक हमारी स्थर्थी की इजद अबरूपर कोई दाग नहीं लगा सकता अगर गलती से लग भी गया तो वह अपनी चांट से हाथ धोगेटेगा है ओ कि अ झाले झाले बोड़ा झाले को. तरह देखिए आप सब का कीमदी वोट जो है उम्मीदवार हमारी कस्पूरु नइयक जी एकसा जबी दार नयकृक का आप सबीसे कहना है हाल कुम चुप खड़े रहे ने वोट इंदिरा जी को ही जाता है का सब लोग अपना अपना मुझ बन करके खड़े रहा हो बेटा कृष्णा अरे अप जाई अपाजी एक शनकन ही अरे अप जाई अपपाजी अरे अपट किए मुझे शर्मातिये अरे ये शर्माना अरमाना बाद में करना जब सर्फर पहाड़ गिरा हो तब इस तरह खामोच बैठने से परशानी का अल नहीं निलता बेटा जो भी फ नहीं तो मुझेश कृष्ट इचुड़ा झांथ एस्थ तो ये मीडम जो है वो आदी पागल है और ये पूरी पागल है किसके साथ जी और किसके साथ मुरू पता नहीं क्या इसमत देखे ये ये तेरा मेरा करने का यु लफड़ा हना ये कोए नहीं ृसाथ नही है सद्यो हुआ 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 है